दोस्तों, आज जिस एक छोटे से टॉपिक के उपर मैं चर्चा करने वाला हूँ दोस्तों, वो है LTI माइंटरी लिम्टेट के कोर्टर वन के नंबर्स के पहले जो निवेशकों की सोच है, जो बड़े ब्रोकरेज होस है, वो क्या कह रहे हैं, ऐसे तमाम सवालों के जवाब इसे एक वीडियो में देने कुष्ट करूँगा, और ये दोस्तों, इसलिए है क्योंकि आपके सकते हैं, सीरियस इंवेस्टर ग्रूप के एक मेंमर ने पूछा, कि एक छोटा से नायलसस, कि एक्च्छल में, क्योंकि ये देखे, आपको दिख रहा होगा आप इक स्क्रीन म इस समय में, ये एक सेंटिंग नंबर आगे रहेंगे, ऐसे तमाम सावालों के जवाब इसे एक वीडियो में देने कुष्ट करूँगा, अगर आप स्टॉक में निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं, या सिर्फ क्वाटर वन के पहले एक छोटा सा एनलसस चाहते हैं क तो मुझे लगता है ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी दोस्तों, और मैं ऐसे ही वीडियो से बनाता हूं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा, अब लेके चलता हूं थोड़ा सा जो आप क्या सकते हैं एक आर्टिकल की कि अपने पियर के कंपारिशन में कंपनी प्रॉफित ग्रोथ काफी अच्छा दिखाएगी हां जो सबसे बड़ी चीज देखने लाइक होगी वो फानेशल 24 में ये गाइडेंस क्या देते हैं अपने निवेश को को कि भाई हम किस तरह आगे बढ़ाएंगे ठीक है ये कुली कंपेर फॉल्विंग दमर्जर ओफ लार्सेन एंड टूब्रो इंफो टैक एंड माइटरी विच वोज एफेक्टिव इन नवेंबर लास्ट एयर ठीक है आप देखें हां लिखा है सिक्वेंशल देखेंगे दो साफ्टेर सर्विस एक्सपोर्टर परफॉर्मेंस ल इन के सामने गीवन देखेंगे देखेंगे तफ ग्लोबल एकनोमिक एंवर्मेंट देखिए कई बर कहा तो जा रहा है बट अब कई कहर सोच लोग कह रहे है कि सब बखवास है कि जिस तरह से क्वार्टर वन के नंबर साय और मैं आज भी एक बात कहूंगा क्वार्टर वन क माम डराया जा रहा तो वह पीसे चल चुका है ठीक है इतना ही देखें कंपणी दोस्तों अभी अभी निफ्टी क्लब को जॉइन किया दोस्तों एडिसीन रेपोर्टिंग नेरली वन परसें सिक्वेंशल राइजन कंसॉलिडेट नेट रेविन्यू फॉर्टर टो रूपी 8,757 क्रोर रूपीज ठीक है और आप देख सकते हैं कि जो कंसॉलिडेट रेविन्यू में यहां कहा जा रहा है उसमें एक परसेंट का जंप होते हैं दिखाई देगा अकॉर्डिंग डू अवरेज ऑफ एस्टिमेट गीवन भाई 13 ब्रोकरेज हॉसे तेरा अलग अलग ब् परफोर्मेंस और यह कहा जरी जो बॉटम लाइन है उस पर साढ़े शे परसेंट का जंप आप दिखने को मिलेगा टू रूपीज वन था होजे बन एटीस एक्स पॉइंट फोर जिरो करूर बात करें यहां पर प्रॉफिट एटी सेवन परसेंट जम दिखाएगा और सेल तो उससे भी शांदार 94 परसेंट ठीक है और देखें दस सिटी बेस कंपनी विल डीटेल इस कौर्टरली अरिंग ओन मंडे यानि कल की बात कहीं जा रही है आप देखें बात करें बीफसाइगी दोस्तों जो काफी वीक रहा आईटी मेजर्स का जैसे टीसी एस वेपरो एस का एनलस्य एक्सपेक्ट कर रहे है कि एल्टे माइंटरी का भी इनी की समान थोड़ आपके सकते हैं कमजूर आपको दिखेगा क्या नमबस दोस्तों ठीक है लेकिन इतना ही नहीं थोड़ा सा आगे और चलते हैं और अर्ने चीजों में चर्चा करते हैं देखें जो बीफस वर्ट वर्ट वर्टिकल मेड फ़र मोजन वर्ट एनम यां लिटके माइंटरी के साथ यह इस्यूं है दूस्तों कि जो बीफसी वर्टिकल है वो मोरदन वर्ट टोटल रेवेन्यों जंडरेट कर दिया थे इनको माज का डर में और इतना ही नहीं आप किसकते हैं वन कर रहे हैं company guidance क्या देगी financial 24 को और मैं यह हमेशा कहता हूँ number से जाधा guidance आप कह सकते है commentary यह बहुत important होती company की ठीक है आप देखें here's the summary of brokerages earning expectation from India's fifth largest IT company यहां दोस्तों आप LTI मानेटरी इंडिया की पाचवी सबसे बड़ी IT company बन चोकी है दोस्तों तो सबसे बहुत करेंगे HSBC securities की तो यहां यह कह रहे है कि revenue फ्लाट होगा quarter on quarter और constant currency के terms में वाइल कुछ green shoots हमको देखने को मिलेंगे high tech portfolio में BFSI वो काफी weak रहेगा quarter one में दोस्तों और estimate की यह कहा जा रहा है कि margin रहने वाले वो mostly flat रहेंगे ठीक है कुछ positive bias के साथ साथ बात करें cost optimization की वो काफी अच्छा देखने को मिलेगा ठीक है दो lower volumes को tender meaningful margin recovery in the quarter volume में कमी होने कारण कुछ ऐसा बहुत बड़ा पर्वेतन हो ऐसा HSBC security को नहीं लगता है बात करते हैं GM financial की तो देखिए we expect point six percent constant currency revenue growth ठीक है यह भी आप कह सकते है flatty सी बाइट कहीं जा रही है high tech vertical यह कुछ marginal growth दिखा सकता है हां लेकिन BFSI यहां पर भी कहा जा रहा है कि क्लाफिस sluggish रहेगा यानि weak रहेगा large bank continue to tighten black क्योंकि जो large care banks है वो लगातार थोड़ा आप कह सकते हैं अपनी जो खर्च करने की PTO से लगातार बंद कर रहे हैं ठीक है बात करें निर्वन बंक equities की तो इनका कहना है भाया कि constant currency के term में revenue में एक परसेंट की गिरावाट होगी जी यहां याद रखेगा निर्वन बंक जो है वो गिरावाट की बात कर रहे हैं in the second full quarter of for LTM after the margin was completed on 4th of November 22 इतने नहीं LTM itself has had indicated a softer start LTIM ने पहली कहा था कि भाया जो 2024 में कुछ softer start हम को देखने को मिलेगी और pick up कब expect होगा after one or two quarter आने वाले एक से दो quarter में हां यह ज़रूर है कि double digit revenue growth guidance कहीं जा रही है जो क्या बता रहा है implies जो कि very strong pick up for starting second quarter यानि जो second quarter अगला आने वाला है वहां से काफी अची चीज़ें आपके होती दिखाए देंगी which we believe is highly unlikely और निर्वल बां की कुटी कहीं मानने कि यह ऐसा होना बहुत मुश्किल है इसे बात कहीं जा रही है we think it would revise its revenue growth guidance lower इस बार जो quarter one में company कहेगी और वो company अपनी growth guidance उसे कम करी और देखिये अगर ऐसा होता है तो मुझे लगता है हाँ चीज़े कुछ हद तक problematic कुछ हद तक जटके दे सकती है ठीक है जो total contractual value दोस्तों quarter four में वो 1.35 billion थी जो की third quarter में दोस्तों 1.253 यहां पर jump we will want to keep a close on the number for first quarter हर को यह कह रहा है कि इस बार company किस प्रकार के total contractual value number लेके आती है बहुत लोग keenly watch कर रहे हैं दोस्तों अब बात लेकिते हैं लास्ट नौत लीस्ट of retail high tech ठीक है जो mindry portfolio है उसका exposure रहां पर दोस्तों उन verticals पे जहां पर थोड़ी सी impact है दोस्तों कौंसी retail high tech में जो काफी pressure है दोस्तों तो मुझे लगता है तमाम जो आपके सकते हैं एक एक चीज़ी वो चर्चा कर जा चुकी है final verdict कर राएगा दोस्तों आप जाना चाहते हैं तो चैनल को subscribe परें मैं उसे ले कि आऊंगा यहां तक जुड़े रहे एक छोटा सा analysis था जो एक साथ शेयर करना था यहां तक जुड गंदे जाहिन